हलेलुया आंडवरेश शुक्रस्तुविन परिशुत्त नामतर के मगिमय उंडावदाखे प्रभीश मसी के पवित्र नाम की महिमा हो इंद मगल्ची आन परिशुत्त विवाग आरादने क्या आखे देवने नंडी योड स्थोतरी किरें ये आनंद और पवित्र विवाहिक आरादना के लिए प्रभु को सुक्रियादा करता हूँ प्रभु की सेवकाई में मिशनरी ये मिशनरी के बच्चों के रूप में कार्थिक ये बलसी के हम इस मंच पे हम देखते हैं इन बच्चों के विवाहिक को कराने में जो प्रभु ने मुझे भाग्य दिया है उसके लिए प्रभु को मैं धनवा देता हूँ इस कुपसूरत प्रभु के भवन के उद्गाटन के बात पहले विवाहिक आराजना मिश्नरी मिश्नरी बच्चों के जो हो रहा है ये बहुत ही दिल खुश करने वाली बात है अरमयान ब्लसी उड़ये पाटी मिस्स जेम्स अवरगल इंद सबयन अंगतनर ब्लसी की दादी मा जो जेम्स मता जी है वो इस कलिश्या के विश्वासी रही है इस कलिश्या में वे स्थिर रहकर विश्वास के मार्ग में वो जीवन भिताये थे उनके बच्चों में एक पास्टर स्टैनली जोन्स है फ़स्टैनली जोन्स अवरगल विश्वास पादैल वंद आवरगल के विश्वास द विवाघ माही प्रग उड़ीक्तिल कडंद चंड मिश्वास के मार्ग में आगे बढ़े आगे बढ़ते हुए उत्तरवारत के मिश्वास में भी ऊच्ग कर करने लगे पास्ट स्टैनली जोन्स जब काटा तुरै के कलिस्या के विश्वासी थे तो मैं भी उस्वान्ता उनके विश्वास के मार्को देखकर मैं देखने का बुझे मोका मिना उनके साथ रिष्टा बात्चीत करने का एक अच्चा मोका मुझे मिला था तबके पास्टर तौमस ने मुझसे कहा की आप और कांजरोट के एक भाई और पास्टर जोन्स के साथ मोलचल में जाकर एक वीबियस चलाने के लिए अनुरोध किया था तब इनका गर में पहुँचा वायलुक पोईर क्रालन सोन्ना रिखल वोलोग बोलने लगे कि वो खेत में गए हैं आतंकरेल पोई अंद वयले पार्त पोळथ वाहंपर वो नदी पार्कर के जब वो अमें खेत पोऊंचा विवांपर वुरद तोड रहे थे तब इये जो चोटा उनका बड़ा बेटा है वहां खेत में ये खेल रहा था अंद मुदल संधिप्प पोउस रूथ उडए और शलिपवा नवयलनलत थिन संधिपभाख वे इरंद दें आज पहले मुलाकात पोई रूथ के वो हर्याली परी उस खेत को देखने का एक अच्छा दृष्य था आज वही केत में इतन वलाई फुल्गास्पल चर्च स्थिर है फेर इंदिनों में वो सेवकाई के लिए उस केत को दान के रूप में दिया था इस प्रकार VBS एवों दूसरे सेवाओं को जबो कर रहे थे तब उनको पूर्ण कालीन सेवकाई के लिए बुलाया कन्याक्मरी जिला के मुलचल पालूर नमकलिस्याओं में सेवा किये हैं उसके बाद मिशनरी मुलाहट प्राप्त करके उत्तर भारत सेवा में गे पास्टर तामस के उत्तर बारती एक यात्रा में एभी साथ थे पास्टर अडिकडी सोल्लुवार इवरगले एंद विदम उन्नायत्तंगलिंडी अंद टूर ले वरम बोलुदे अंद बन्बस आविले नांगले अरक्की विट्ट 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 वंदों एनु सोल्लुवार पास्टर जी अखसर याद करते थे की इन लोगों को रहने का कोई बंदोबस्त नहीं किया ता उस यात्रा के बीच में ही उनको एक जगा में हम उतार के हमलों वापस चले आय थे भारत और नेपाल के उस सीमा में परमेश्वर की सेवा को महिमा में रूप से किया वहां पर उनको मारने की दम की देने के बाद भी प्रभु की सेवा बड़े मत के साथ किये एक बार पास्टर स्टैनली जोन्स के उनके का महनत करने के समय पसीने के साथ लहू भी टफकने लगा इतना महनत करके प्रभु की सेवा उनोंने वहां पर करके स्थापित किया उसके बाद लखनाव वारनसी नमक स्थानों में परभेश्वर के राज को खड़ा किया अचानक परमेश्वर अपने पास्टर जी को बुला लिया मिस्स विमला जेकांदनी जोन्स अवरगल तोडंदु इमठुम अद देवा उल्या पादयिल सेलबट वरगिन डारहल मिस्स विमला जेकांदनी जोन्स अभी भी उस सेवा को कर दे आ रहे हैं इस वक्त वे लखनोव के फुल गास्पल तियालोजिकल लेडिस कोलेज के उसको वो अगवाई कर रहे हैं उनका बड़ा बेटा पस्टर चाल्स फिन्नी आवर इन्ड़े कुडमा मायर करार वेस बंगाल ले कुल्टी एनकरडतिल मिश्नरी वोलियत्तेई इदे स्ताबनतिन केल सेधवर गरार आरगल उनका बड़ा बेटा पस्टर चाल्स फिन्नी पच्शिम बंगाल के कुल्टी नामक जगा में परमेश्चर की सेवा इसी संस्ता में रहकर करते आ रहे हैं मर्दूर कुछी में हमारे असिस्टंट भी रहे हैं पर्मेश्चर के लिए महीमा में सेवा करना हमारे लिए पर्में बड़ी कुशी है पर्मेश्चर इस परिवार में प्यारे ब्लसी को भी दिया उनका जीवन भी पर्मेश्चर के मार्ग में आत्मिक मार्ग में प्रभु के अंतर्गत वो आत्मिक बातो में पली बडी है सेवकाई के हर भाग में हर परिष्टिती में जब प्रभु का दास उनके पिताजी गुजरगे उन अलग अलग परिष्टितीयों में वी उनको भड़ा के खड़ा किया उनके माता जी की प्राठना के बदोलत परमेश्वर इस जगा में लेया कर खड़ा किया है वो पूर्ण कालीन सेवकाई के लिए समर्पन की है जब इस बात को हम सुने तो हमारे लिए चौकाने वाली और बहुत खुश करने वाली बात थी उसके लिए परमेश्वर ने जो कार्थिक को तैयार किया है इसको सुनकर भी हम बहुत खुश हुए इस परिवार को जब बे विश्वासी थे असन सोल के एक कन्वंशन में जब में भाग लेने गया तो उनसे मुलाकात हुआ अच्छे गुणकारी परिवार के हैं वे परमेश्वर के बुलाहट को ग्रहन करके मिश्वा में आगे आए वे उत्तर प्रदेश के सीतापूर नामक जिला में प्रभी की सेवा कर रहे हैं वहां पर जंगल जैसा एक जगा को सही करके प्रभी का भवन खड़ा करके परमेश्वर की सेवा को करने के लिए परमेश्वर इस परिवार को इस्तेवाल किया पास्टर भजंदास के परिवार भी विश्वास में बहत स्थिर वाले परिवार हैं पिछले साल में वे पास्टर जिया चानक प्रभु में सोगे उस परिष्टिती बेभी बहनने उस सेवकाई को आगे बढ़ाते चलाई उनके दो बेटे हैं उनका बढ़ा बेटा अच्छानक प्रभु का बुलाहट पाकर प्रभु की सेवा में आगे आया अवर्दान इंदा मनमगन कार्थिक वही ये दुल्हा कार्थिक आच्रियमागे देवन अवनई चुरू वाइद लेए ताप अन्विटे संदर अंदा उलिते नल्लमुराईल नड़त बाइन बढ़ती वरगरा बड़ा अश्चरे की बात है कि पिता जी के जो छोड़े विये उस सेवकाई को बेटा अपने कंदा में लेकर चला रहा है इन दोनों के विवाई कारीकरम को इस कलिस्तिया में चलाना अगवाई करना बड़ी खुशी की बात है प्रभी शुमसी के नाम से इनको शुब कामनाएं देता हूँ प्रभी की ओर से आश्चीश पराप्त होँए इनका आत्मिक जीवन सेवकाई जीवन माता पिता गुरुओं के सामने एक अच्चे रिती से चल कर प्रभो इनको आश्चीश करने के लिए इन दोनों को सुब कामनाएं देता हूँ परमेश्वर के वच्चन को बाटने के बात मैं वेवाहिक बंदन में इने आगे बढ़ाएंगे इफिस्यों उसका पांच अधियाई उसका पच्चीश वचन में पढ़ते हैं हे पतियों अपनी पत्नी से प्रेम रखो तीतु इरंडाम अधिगारों नांगाम वसनतिल नाम पार्किन्रों तीतु इस दो का चार में पढ़ते हैं और बच्चों से प्रीती रखें इन दोनों बैबल के वच्चनों में पढ़ते हैं कि पुरुष अपने पत्नी से प्रेम रखें और पत्नी अपने पत्ती से आज्याकारी माने इसलिए सबसे पहले इनको में एक सलाग दूँगा तो प्रेम के साथ रहें मसीहित के बुनियाहाद प्रेम है पत्ति पत्नी के परिवार के बुनियाहाद प्रेम है दोनोंको अपने दिल्के गहराईंवे वो प्रेम बारा हुआ होना चाहिये वो प्रेम ही जोडने वाला एक ताकत देवन अनबागवे इरुकरार एंड वेधत्तिल पडिक्यरों इसलिए जब पर्मेश्वर इनको जोडता है तो अपने प्रेम के बदोलत जोडता है कोई भी पत्ती अपनी पत्तिनी के साथ प्रेम बाव रखे इसी तरह एक पत्तिनी अपनी पत्तिनी के साथ प्रेम से बरा हुआ होनी चाहिए इस प्रेम का कभी गटी होनी नहीं चाहिए कभी कभी इस प्रेम के बीच बे कुछ चिंताएं गुज जाती है वहां से वो फिर प्रेम घटने लगता है अगर उमस पर ध्यान नहीं देंगे तो उनको फिर बैर करने वाली भावनाएं आ जाहेंगी खास त्रुपसे इंसान के अंदर एक स्वाभावीक प्रेम रहता है इंसान के स्वाभावीक प्रेम एक सीमा तक है थोड़ा सबो सराहेगा थोड़ा उठाएगा एक सीमा उसका है उस पत्ती और पत्तिनी के बीच में रहने के समय ये स्वाभावीक प्रेम थोड़ा हद तक वो साथ देगा जब परिस्तितियां गळवडाती है तो ये स्वाभावीक प्रेम हाथ नहीं देता अधर कितान रोमर आइंद आइंद लें सुल्लपटबड़ा पड़ी देवन तमद परिस्तित्ता आवीन मोलं देव अन्बई नमद उल्लंगलील उत्तित अंदर कराद इसलिए रोमियों पांच के पांच में पढ़ते हैं परमेश्वर अपने पवित्रात्मा के बदोलत उस प्रेम को हमारे लिए उंडेल रखा है जब हम उस परमेश्वर के प्रेम से बरे रहेंगे तो किस्ची भी परिस्थिती में एक दूसरे से प्रेम कर सक्टे हैं क्योंकि परमेश्वर का प्रेम सहन सील से बरा हुआ है माफ करने का तात्परिय है दर्दनाक बातों को माफ करने का भावना है इन दोनों बच्चों को उस प्रेम के साथ हापसु में प्रेमाव रखना है हापस में एक दूसरे के कोई दुक्क नही देना चाहिए इस बात पर वो अटल मजुबूत रहना है कभी कभी किसी के मुझसे निकलने वाली बात उनको खड़ा कर सकता है उठा सकता है वो दूसरे को गलत बात गिरा देगा तो जो प्रबावित होता है, थोड़ा उस बात को सहने का कोशीश करना चाहिए माप करने को खोशीश करना चाहिए जहाँ उनको चोट लगा है, उस जगा में माप करने शिखना है इसको करेंगे तो परिवार एक सफल परिवार होगा प्रेम भाव के साथ रहें दूसरा प्रेम को प्रकट करें दूसरा कुरुंतियों दो का आठ में पढ़ते हैं अपने प्रेम को दिखाने के लिए आपसे गुजारिस करता हो प्रेम तो अमारे अंदर भरा हुआ है लेकिन जब उसको दिखाएंगे तब ही आपस में ये प्रेम काम आएगा यलकान अपने पत्तिनी से कहता है दस बेटों से बढ़कर मैं तुमारे लिए जाधा नहीं हूँ इस ये कह कहर अपने शब्दों से उसको शांती दिलाई पुरुषन मनैवी ओरवर कोरवर इपड़ी पटड़ अन्बिन वार्तेगल विसारिकें वार्तेगल चोल्ली चोल्ली तंगल के रिकोड़ी अन्बै वलिपड़त वेंडों पती पत्नी प्रेम बाव के साथ इस तरह के बातों को कह खैर एक दूसरे से अपने प्रेम को प्रकट करना चाहिए अपने प्रेम से प्रेम करते हैं अपने होटों के शब्दों से प्रदर्शित करें पत्नी प्रेम करते हैं इस बात को अपने प्रियाओं में प्रकट करें तब वो प्रस पर प्रेम हम एक दूसरे को और नस्दिक लेाकर बंदन बना देता है अन्बूल्ला वरकल आई रंगल प्रेम बावना के साथ रहें अन्बै काण्बी करवळा इरंगेल प्रेम दिखाने वाले बने कड़ेश्यागे अन्बिले निलैत्तिरंगेल आकरी प्रेम में स्थिर रहें उन्डर योवान नान्गु पदिनार चोल्लुगरदु पहला यूहना चार चोदा में लिखते हैं 1 जो प्रेम परमेशर अहम से रखता है उसको हम जान गए और हमें उसका विश्वास है परमेशर प्रेम है अवर जो प्रेम में बना रहता है परमेश्वर में बना रहता है और परमेश्वर उसमें बना रहता है अन्बिल नलाइत्तर कवेंडुमें अन्दु सोल्लबटर करदु प्रेम में बने रहने के लिए बताया गया है अन्ब कुरिय तंबदी अरगले प्रेमी दंपतियों सबके लिये तो संदेश है आप अपने दिल में प्रेम भावना की साथ रहे कई रीतियों से प्रेम को प्रकट करे अगला प्रेम में स्थिर रहे परिस्थितियां बदल्ती जाएंगी हर परिस्थिति में प्ति प्तिनी का प्रेम बने रहे ना चाहिए आनंद में खुष रहे ना ही नही दुख्य समे में भी हमें आनंदित रहे ना है पति या पत्री अपने पसंद की बातें ही नही ना पसंद की बातों में भी प्रेम बने रहे ना चाहिए इसके लिए हमें एक स्थिर ता चाहिए बले ही समय पार हो जाएं प्रेम कम नहीं होना है अब आप पती पत्नी के रूप में जीने जा रहे हैं अब उस दिन के बाद आप माता पिता हो जाएंगे बच्चे हो जाएंगे उसके बाद जब आगे समय पार होता है दादा दादी और नाती पोते हो जाएंगे अंद कालत लूँं इंद कनवन मनेवी कुल्ली इरुकर अन्बू निलाइत रुकर वेंड़। उस समय में भी पती पत्नी के आपसी प्रेम में कमी घटी नहीं होनी चाहिए। अपके आपसी प्रेम दिरुड रहे। इस प्रकार का प्रेम का कार्य ही यहां होने जा रहा है। आप दोनों इस बात को अच्चे से समझ कर आपस्थिर बने रहें। प्रभी इस्व मसी जल्दी आने वाले हैं। उसका प्रेमी उस प्रम्राजियम में अमे ले जाना चाहता है। उस प्रभी इस्व मसी के उस सेवकाई में यह दोनों करने जा रहें। इसलिए प्रेम के साथ परिवार में रहें। उस्सी प्रेम से बरे रहकर प्रभेसर की सेवा को पूर्ण करें। प्रेम के साथ सत्य को मन्ने वाले जुन्ड को तैयार करें। आप और आपके बंग्ष और आपके कलिस्याई बंग्ष भी अननन्त जीवन के राचे में प्रवेस करने में प्रभु अनिगर करें। करतर आशीर वधी पाराखें। प्रभु हमें आशीश करें। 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 आपके बंग्ष अनिगर करें करें। करतर आपके कलिए और आपके कलिए